अब आप सोच रहे होंगे कि स्पैनर और बोल्ट के साथ मैं क्या कर रहा हूँ। इस वीडियो में हम समझने वाले हैं dot product और dot product को बिल्कुल प्रैक्टिकली समझने वाले हैं। काफ़ी सिंपल सा टॉपिक है, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड कर दिया जाता है और हमें समझ में नहीं आता कि आखिर ये ए बी cosθ हम लोग dot product में क्यों करते हैं, साइन थीटा एन कैप क्यों करते हैं dot product में। सारी चीज़ों को यहाँ पर समझने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। This is Vikas Pathak and you are watching Analyze4u. Physical quantity की बात करी जाए तो ये तो दो होते हैं, हमें पता है फिजिकल क्वांटिटी। तो एक तो होता है स्केलर और दूसरा होता है vector, राइट। एक स्केलर हो गया, दूसरा हो गया vector. अब हमें मल्टीप्लिकेशन करना है, हमने तो एडिशन सीख लिया है, सब्ट्रैक्शन भी सीख लिया है vector में। अब देखिए स्केलर को vector के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा, vector को vector के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा। तो इसी से संबंधित हमारा टॉपिक है जिसको हमें समझना है। तो सबसे पहले यदि बात करें हम स्केलर इंटू स्केलर यदि किया जाए तो क्या आता है, हमें पता है स्केलर आता है, राइट। जैसे मैं बात करूं टू इंटू टू करूं तो हमें मिलेगा फोर। स्केलर का मतलब होता है जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, राइट। तो मैग्नीट्यूड वाली बात करी जाए तो ये एक स्केलर ही आएगा, राइट। अब दूसरा है कि यदि स्केलर को vector के साथ किया जाए तो क्या होगा। तो स्केलर को vector के साथ यदि आप करोगे तो आएगा vector. आप पूछोगे एग्जाम्पल क्या है। एग्जाम्पल देखिए, एक स्केलर मैं ले लेता हूँ यहाँ पे मास, और एक vector ले लेता हूँ मैं यहाँ पे एक्सेलेरेशन, राइट। दोनों को इंटू करोगे तो आपको क्या मिलेगा, फोर्स मिलेगा, F equal to M A, right. Acceleration क्या है, एक vector है, फोर्स क्या है, एक vector है। देखिए स्केलर इंटू vector, मास एक क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, तो मास इंटू एक्सेलेरेशन हमने किया, मीन्स स्केलर इंटू vector किया तो हमें क्या मिला, vector मिला, राइट। तो काफ़ी सिंपल सा है ये। तो यहाँ पे क्या होता है देखिए कि यहाँ पे मैंने क्रॉस इंटू कर दिया, ठीक है। तो ये तो हो गया scalar into vector equal to vector. तो ये हमेशा होगा, मीन्स स्केलर को आप यदि vector से इंटू करेंगे तो हमेशा एक vector क्वांटिटी ही मिलेगी। अब आप इसको मैथ मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन में कैसे देखेंगे, मान लीजिए आपके पास एक vector है a equal to I plus two J minus k क्या, तो मैं कहूँगा कि आप एक स्केलर क्वांटिटी के साथ, ये एक vector है, राइट, आप इसे स्केलर क्वांटिटी के साथ इंटू करें। मीन्स मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि थ्री ए आप निकालो, मतलब थ्री इंटू ए, थ्री एक स्केलर क्वांटिटी है, ए एक vector, तो स्केलर इंटू vector कर रहा हूँ मैं, तो क्या हो जाएगा ये, तो ये थ्री इससे इंटू हो जाएगा, मीन्स हो जाएगा ये three I plus three into two six J और माइनस थ्री के कैप। तो आप देखेंगे दोनों में पहला जो ए था और प्रोडक्ट करने के बाद जो रिजल्ट आ रहा है ये वाला, दोनों ही vector क्वांटिटी, दोनों में ही देखिए आई कैप वाला कंडीशन है, मीन्स दोनों ही vector क्वांटिटी है। इसका मतलब है कि आप स्केलर को vector से इंटू करेंगे तो vector आएगा, राइट। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि vector को vector के साथ इंटू करेंगे तो क्या आएगा, चलिए उसको समझते हैं। इसके पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ पे। अब vector को vector से इंटू करेंगे तो क्या आएगा, ये हमारा क्वेश्चन होगा, राइट। हमने स्केलर के बारे में तो जान लिया, अब हमारे पास vector है और इसे हम vector से इंटू करेंगे तो क्या आएगा। तो एक तो ये स्केलर भी आ सकता है और दूसरा है कि आप vector को vector से इंटू करेंगे तो vector इंटू vector, तो ये vector भी आ सकता है। दोनों ही कंडीशन, दोनों ही कंडीशन हो सकती है, स्केलर भी आ सकता है और vector भी आ सकता है। अब आप पूछोगे example क्या होगा, vector इंटू vector में स्केलर कब आता है, राइट। अब example देख लीजिए, vector इंटू vector scalar कब आएगा। तो आपने एक फिजिकल क्वांटिटी वर्क के बारे में तो पढ़ा ही है, तो मैंने आपने जो पढ़ा है मैं वही बता रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी होगी। तो वर्क इक्वल टू क्या होता है, देखिए फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, राइट। इसको आप इस तरह से लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा, vector into vector, right, means F into D. यहाँ पे फोर्स क्या है, एक vector है, और डिस्प्लेसमेंट क्या है, ये एक vector क्वांटिटी है। तो फोर्स मतलब vector इंटू vector करेंगे तो आपके पास क्या आ रहा है, वर्क। वर्क ऐसी क्वांटिटी है, scalar क्वांटिटी है, right. This is scalar, this is vector and this is vector. तो vector इंटू vector आपको क्या मिला, तो एक scalar क्वांटिटी मिली। तो ये तो काफ़ी समझ में आ रहा है। अब ऐसे कंडीशन में जहां पे vector को vector को इंटू मल्टीप्लाई करने से स्केलर आती हो, ऐसे कंडीशन को हम लोग, ऐसे प्रोडक्ट को हम लोग बोलते हैं dot product या डॉट मल्टीप्लिकेशन, या इसे आप कह सकते हो scalar product. Scalar product इसलिए हम कहते हैं क्योंकि इसमें स्केलर क्वांटिटी आ रही है, राइट। चलिए, तो ये तो example हमने समझ लिया, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। अब हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर इसका जो फॉर्मूला है वो क्या होगा। तो इसको प्रैक्टिकली हम समझने वाले हैं। अभी फिलहाल हम लोग समझेंगे कि vector इंटू vector करेंगे तो क्या आएगा। यहाँ से एक यूजफुल इंफॉर्मेशन ये रखिए आप कि dot product जब भी हम लोग करते हैं तो इसको डिनोट करते हैं इस तरह से डॉट, राइट। इसका मतलब vector को vector से dot product करेंगे तो स्केलर आएगा, राइट। अब हम लोग इसको समझ लेते हैं कि vector टू vector करेंगे तो vector कब आएगा। देखिए एक फिजिकल क्वांटिटी हम लेते हैं टॉर्क, राइट। टॉर्क क्या होता है मैं बताऊंगा, इसे हम टॉर्क से डिनोट करते हैं, राइट। तो टॉर्क होता क्या है, जैसे मैं स्पैनर की बात कर रहा था, जैसे एक स्पैनर है, राइट, इससे आप इस तरह से फोर्स दे रहे हो, ध्यान से देखेंगे आप, मान लीजिए आपके पास एक स्पैनर है, आप क्या करते हो, इस जगह पे फोर्स देते हो, इस तरह से आप इसको ऐसे घुमाते हो, राइट, ऐसे घुमाते हो, तो एक फोर्स आपने यहाँ पे दिया है, लेकिन इसकी जो इफेक्ट आ रही है, ध्यान दीजिएगा, तो ये बोल्ट इससे क्या होगा, रोटेट होगा, या तो ये ओपन होगा या क्लोज होगा, मीन्स या तो ये इस तरह से अंदर जाएगा, टाइट होगा, मान लीजिए कहीं पर बोल्ट में आप नट में टाइट कर रहे हैं तो, राइट, या तो ये खुलेगी बाहर की ओर, ये खुल जाएगी। आप दो चीज़ें कर सकते हो। स्पैनर का यूज़ क्यों करते हो आप, या तो बोल्ट को खोलते हो या तो उसको लगाते हो, राइट, तो ये चीज़ें होती है। तो आप यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर रहे हो और यहाँ से यहाँ जो है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ध्यान से समझिएगा। आपने यहाँ पे, मैं यहाँ पे पेन हटा देता हूँ, ज़्यादा अच्छा क्लियर होगा। यहाँ पे आपने इस तरह से परपेंडिकुलर फोर्स अप्लाई किया, मतलब एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है, ध्यान से समझिएगा। डिस्प्लेसमेंट इस तरफ से है तो फोर्स इधर से लगा, डिस्प्लेसमेंट 90 डिग्री बन रहा है, देखिए बन रहा है 90 डिग्री। चलिए अब इसमें क्या होगा, इसमें टर्निंग इफेक्ट आएगा, मीन्स इसमें रोटेशन होगा, इसमें रोटेशन होगा, तो ये किस तरफ होगा बताइए, तीनों 90 डिग्री बनाएगा आपस में। ये, ये जो है इस तरह से आप फोर्स लगाएंगे तो ये दोनों के बीच तो 90 समझ में आ रहा है। अब देखिए ये और ये 90 ही होगा और ये इसके साथ भी 90 बनाएगा, राइट। तो इसी को हम लोग बोलते हैं, इसमें जो टर्निंग इफेक्ट आ रहा है इस फोर्स के कारण, इसे ही हम लोग कहते हैं टॉर्क। चलिए, तो टॉर्क की फार्मूला क्या होती है, तो टॉर्क का फार्मूला होता है, फार्मूला पहले समझ लेते हैं। तो टॉर्क एक vector क्वांटिटी है, तो टॉर्क इक्वल टू होता है force into perpendicular distance, perpendicular distance, ठीक है, from the axis of rotation. मतलब कि हमने क्या किया है, यहाँ पे जो फोर्स दे रहा हूँ मैं, ठीक है, इस फोर्स की डिस्टेंस कहाँ से, ये जो एक्सिस ऑफ रोटेशन जहाँ से रोटेट करेगा वहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम लोग लेते हैं, राइट। तो टॉर्क इक्वल टू हो गया एफ डी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एफ और डी क्या है, मैं इसको रिवर्स यदि कर दूं तो एफ है vector क्वांटिटी फोर्स और डी मीन्स डिस्प्लेसमेंट, ये भी एक vector क्वांटिटी है, राइट। तो vector इंटू vector कर रहे हो आप, तो आपको मिल क्या रहा है, टॉर्क, क्योंकि इसकी भी एक डायरेक्शन है। आपने देखा कि रोटेट जो हो रहा है, मीन्स आप यहाँ पे यदि डायग्राम में बना दूं, एक इस तरह से बोल्ट में बना देता हूँ और इस तरह से आप यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर रहे हो, एक स्पैनर में बना दे रहा हूँ, मान लीजिए ये स्पैनर है, इस तरह से आप यहाँ पे फोर्स आपने अप्लाई किया, ठीक है, यहाँ से यहाँ परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुआ, उसके कारण क्या हुआ, ये जो बोल्ट था ये रोटेट कर रहा है, तो इसकी एक डायरेक्शन हो गई, ठीक है। उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे कि किसकी डायरेक्शन में ये vector product है। तो vector product मैं सिर्फ समझाना चाहता हूँ यहाँ पे कि होता क्या है।
तो यहाँ पे क्या है देखिए कि दोनों को vector और vector किया तो हमें क्या मिला, एक vector ही मिला, राइट। टॉर्क क्या है, vector है, तो इसे हम शॉर्ट में लिखते हैं टॉ, राइट। तो इस प्रोडक्ट को हम लोग बोलते हैं cross product. मीन्स vector को vector से मल्टीप्लाई करने पे यदि vector आए तो ऐसे प्रोडक्ट को हम लोग बोलते हैं cross product, या इसे हम लोग vector product भी कहते हैं या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी कहते हैं। और लिख सकते हो आप vector product. Vector product इसलिए क्योंकि इससे vector आ रहा है, रिजल्ट में vector आ रहा है, राइट। अब आप एक चीज यहां से देखेंगे, फिजिकल सिग्निफिकेंस की बात करी जाए, यहाँ पे देखिए कि जो फोर्स आपने अप्लाई किया और परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ रहा है, तीनों ही आपस में, और रोटेशन जो हो रहा है, मतलब जो मोमेंट यहाँ पे जो टॉर्क लग रहा है, मतलब force, perpendicular distance and moment, तीनों आपस में 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ होता है vector product में। vector product में जब भी लगती है चीज़ें, जो रिजल्ट आता है वो हमेशा 90 डिग्री होता है, ठीक है। उसकी जो डायरेक्शन होगी वो 90 डिग्री में हम लोग लेते हैं। उसके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में scalar product, vector product के बारे में। वो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है। तो यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और यदि वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर दें, क्योंकि मैं यहाँ पे बिल्कुल प्रैक्टिकली चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए, तो ये तो आपने समझ लिया कि vector product क्या होता है, एंगल आपने समझ लिया। एमसीक्यू में यदि पूछा जाए कि दो चीज़ों को हमने क्या-क्या करना है, मतलब दो vector को यदि हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं cross product में, तो रिजल्ट जो आएगा, रिजल्ट जो आएगा वो कितना एंगल बनाएगा, तो आप लिखोगे 90 डिग्री, राइट। तो ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप नोट कर सकते हो। हाँ, इस कंडीशन में आप पूछोगे कि इस कंडीशन में क्या होगा, राइट। तो चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं, इसकी फिजिकल जो सिग्निफिकेंस है उसको हम लोग देख लेते हैं। आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो। अब जब आप dot product करोगे, मीन्स मान लीजिए एक vector आपके पास ए है और दूसरा vector बी है, तो इसको हम लोग इस तरह से dot product में इस तरह से दिखाएंगे। इसका मतलब जो आने वाला जो रिजल्ट होगा वो निश्चित रूप से आप यहाँ से देख के ही पता कर लोगे कि वो क्या क्वांटिटी होने वाला है, तो वो स्केलर क्वांटिटी होने वाला है। हमेशा ध्यान रखेंगे, ठीक है। एमसीक्यू में आपसे पूछा जा सकता है कि मान लीजिए एक vector ए है, एक vector बी है, दोनों को dot product करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो क्या होगा, स्केलर होगा या vector होगा। तो आप ऐसे टिक कर देंगे स्केलर होगा, क्योंकि ये क्या है, dot product बना रहा है, राइट। चलिए अब देख, यहाँ से देखते हैं। अब ए डॉट बी की जो फॉर्मूला होती है वो होती है ए, ठीक है, ए की मॉड्यूलस बी की मॉड्यूलस, मॉड्यूलस का मतलब होता है मैग्नीट्यूड इंटू cosθ. मैंने इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है, आई आइकन में मैंने दिया हुआ है, आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छी वीडियो है। अब अपनी बड़ाई मैं खुद कर रहा हूँ, चलिए माफ़ करिएगा। देखिए A dot B equal to A B cos theta आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है वो वीडियो, इसलिए मैंने कहा। चलिए देखिए ए बी इक्वल टू हो जाएगा ए डॉट बी होगा ए बी cosθ. कैसे होगा आप तो पूछोगे ना, इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो A dot B cos theta. Formula आया कहाँ से? देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए दो एग्जाम्पल यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ। मान लीजिए एक इस तरह से एक बॉडी है, मीन्स मान लीजिए इसको साइकिल मान लेते हैं, ठीक है। अब साइकिल में कोई बंदा बैठा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है, एक बंदा जो है इसमें बैठा हुआ है, ठीक है। अब आपका एक दोस्त है जो इधर से जो है इसको क्या कर रहा है, धकेल रहा है, साइकिल को धकेल रहा है, पुश कर रहा है, राइट। तो क्या होगा आफ्टर सम टाइम, ये मान लीजिए एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ठीक है, तो ये कुछ यहाँ पे मान लीजिए पहुंचा कुछ टाइम के बाद, इसका मतलब है कि इसकी जो डिस्प्लेसमेंट हो गई मान लीजिए ये डी हो गई कुछ समय के बाद, राइट। अब देखिए ये बंदा अभी भी इसमें बैठा हुआ है, है ना, और दोस्त को परेशान कर रहा है कि साइकिल भाई धकेलो, मैं तो पैडल जो है ये नहीं करने, चलाने वाला नहीं हूँ, मीन्स वो साइकिल नहीं चला रहा है, ये सिर्फ बैठा हुआ है, राइट। ये इसका जो फोर्स अप्लाई हो रहा है उसके वजह से इसमें डिस्प्लेसमेंट आ रही है। तो इसका मतलब यहाँ पे यदि मैं रिजॉल्यूशन करूँ, फ्री बॉडी डायग्राम यदि बनाऊँ, तो यहाँ पे ध्यान से समझेंगे, इस, इस बॉडी का जो मास है, जो वेट है, वो नीचे की ओर काम करेगा, वेट का मतलब एम जी, ये इस पे अप्लाई कर रहा है फोर्स, तो वो इस तरह से काम करेगा एफ, राइट। अब आप बताओ कि इस बॉडी में, इस साइकिल में जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो किसकी वजह से हुआ? इस साइकिल में जो बैठा हुआ उसके वजह से, इसने जो फोर्स अप्लाई किया क्या वेट के वजह से क्या ये डिस्प्लेस हो गया? देखिए ये एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, इंक्लाइन नहीं है, ध्यान से समझेंगे आप, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल सरफेस में आप जब तक फोर्स नहीं अप्लाई करोगे तब तक तो जाएगा नहीं। अब ये इस तरह से बैठा हुआ है ढीठ की तरह, और ये तो नीचे इसका फोर्स अप्लाई हो रहा है, तो ये जमीन में इसका फोर्स अप्लाई हो रहा है, इसके वजह से मूव तो नहीं करेगा, राइट। और ये जो फोर्स अप्लाई कर रहा है ये हॉरिजॉन्टल फोर्स इस तरह से, तो इसके वजह से क्या हो जाएगा, ये मूव करेगा। इसका मतलब है दिस फोर्स इज, ये यदि एफ वन हम लोग ले लें, एफ ले लें, और इसकी एम जी ले लें, इसकी वेट को नीचे की ओर, तो इसके वजह से ये डिस्प्लेस नहीं कर रहा है, सिर्फ इसके वजह से कर रहा है, ठीक है।
अब ये बंदा कह रहा है कि भाई फोर्स जहाँ पे अप्लाई होता है वहाँ पे तो वर्क डन होता है। हमने फोर्स अप्लाई कर रहा है, मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ और डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है, तो इसने क्लास नाइन में पढ़ रखा था कि एफ डी होता है, लेकिन एफ डी से काम नहीं चलेगा, एफ डी कॉस थीटा होगा, ठीक है, उसका यूज होने वाला है कि एफ डी कॉस थीटा होता है, राइट। तो ये इसे इसको पता नहीं है, क्लास नाइन का स्टूडेंट है, राइट। अब क्या है कि ये बोल रहा है कि नहीं, ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है मेरी वजह से हुआ है, क्योंकि मैं एक फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ, अपना वेट लगा रहा हूँ, उसके वजह से हो रहा है। लेकिन एक समझदार बंदा क्या कहेगा, जिसने फिजिक्स पढ़ रखी है, वो कहेगा ना। अब बेसिक चीज़ भी है कि एक आम आदमी, आम आदमी जो है, जो फिजिक्स नहीं भी पढ़ा हो, वो समझ रहा है कि भाई वो तो बैठा हुआ है और फोर्स तो अप्लाई कर रहा है पीछे से, तो उसके इसके वजह से जो है ये डिस्प्लेसमेंट हो रही है, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि ये फोर्स जो है रिस्पॉन्सिबल है डिस्प्लेसमेंट में, राइट। तो यहाँ पे आपने एक चीज को समझा कि फोर्स अप्लाई हो रहा है और डिस्प्लेसमेंट हो रही है, राइट। दोनों ही एक ही डायरेक्शन में है, आप देखिएगा एक ही प्लेन में हम लोग ले रहे हैं, एक ही लाइन में ले रहे हैं, राइट। तो हम लोग स्केलर जब भी लेते हैं तो इससे आएगा निकल के क्या, वर्क निकल के आएगा। एफ इंटू डी करोगे तो dot product में वर्क निकल के आएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कर दीजिए, वर्क निकल के आएगा, राइट। तो इसमें एक स्केलर क्वांटिटी निकल के आ रही है, तो जहां पे प्रोडक्ट करके आप स्केलर क्वांटिटी निकल आएगी, राइट, तो वहां पे हम लोग क्या करते हैं, एक ही लाइन में लेते हैं, राइट। तो हम इससे इस चीज को समझ सकते हैं। तो लाइन वाला कंसेप्ट तो क्लियर हो गया, अभी भी फॉर्मूला वाला कंसेप्ट जो है वो क्लियर नहीं हुआ है। चलिए आप फॉर्मूला वाले कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। अब मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रखा हुआ है मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट। अब यहाँ से आप इसको पुश कर रहे हो, एक फोर्स अप्लाई कर रहे हो। अब इस फोर्स के अप्लाई होने के कारण ये ऑब्जेक्ट क्या होगा कि मूव करेगा, मान लीजिए यहाँ तक ये मूव कर गया और इसमें डिस्प्लेसमेंट हो गया मान लीजिए डी, राइट। अब क्या है कि ये जो फोर्स अप्लाई हुआ है इसमें, ये तो एंगल में लग रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, रिजोल्यूशन करेंगे इस फोर्स का। तो एक रिजोल्यूशन इस तरह से होगा, एक हॉरिजॉन्टल लेते हैं, एक वर्टिकल लेते हैं और दोनों के बीच का 90 डिग्री एंगल लेते हैं। ऐसे हम लोग रिजोल्यूशन करते हैं, राइट। ये फोर्स इस तरह से अप्लाई हुआ, ध्यान से समझेंगे इसको। ये फोर्स नीचे की ओर पुश हो रहा है, राइट, नीचे की ओर, तो जो चीज, जो बॉडी है वो क्या होगी, सामने की ओर मूव करेगी, ऊपर तो नहीं चला जाएगा ना। आप ऊपर से अप्लाई कर रहे हो फोर्स, क्या उछल के ऊपर तो नहीं जाएगा, ये जो बॉडी है वो तो ऐसे ही जाएगी, राइट। तो जब ऐसे जाएगी बॉडी, इसका मतलब या तो हॉरिजॉन्टल जाएगी या तो वर्टिकल नीचे दब जाएगी जमीन के अंदर, राइट। तो ये चीजें होती है। अब जमीन है अच्छी तो वो दबेगी नहीं, ठीक है। तो ये फोर्स क्या है कि इस तरफ से एक अप्लाई हुआ हॉरिजॉन्टल फोर्स और एक इस तरफ से। मान लीजिए ये एंगल हमने थीटा ले लिया, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एफ cosθ हो जाएगा। ये जो फोर्स है, ये वाली फोर्स थी, ये हो जाएगी एफ cosθ और ये हो जाएगी एफ साइन थीटा। जो थीटा से लगा हुआ है, ठीक है, उसे हम लोग कॉस लेते हैं और जो थीटा से दूर रहता है उसे हम लोग साइन लेते हैं। हमने बताया था पिछली क्लास में। तो इस तरह से हमने लिया एफ cosθ और एफ साइन थीटा। अब आप बताओ कि ये जो बॉडी डिस्प्लेस हुई है वो किसकी वजह से हुई है? क्या ये वर्टिकल डाउनवर्ड फोर्स की वजह से? तो डाउनवर्ड में तो ये नीचे चला जाता ना, सामने तो मूव नहीं करता। इसका मतलब ये हुआ कि एफ cosθ की वजह से हो रही है। इसका मतलब है कि ये जो बॉडी डिस्प्लेस हुई इसके कारण हो रही, हो रही है। तो आप जब मैं कहूँगा कि वर्क आप निकालो तो आप क्या करोगे, तो वर्क एक स्केलर क्वांटिटी है, तो हम क्या करेंगे, तो F into D cross product कर देंगे, सॉरी dot product कर देंगे, राइट। तो यहाँ से एफ हमने ले लिया, कौन सा एफ लेना पड़ेगा, तो एफ की तो हमने दो ब्रेक कर रखी है, अब इस एफ को भूल जाइए, इसी की कंपोनेंट है ये दोनों, राइट। इसका मतलब दोनों का यदि हम लोग vector एडिशन करें तो ये मिलेगा, ठीक है। तो अब इसको भूल जाना है, तो ये वाला इसके कारण तो नहीं होगा डिस्प्लेसमेंट, किसके कारण होगा, तो इसके वजह से। तो हम लोग क्या लिखेंगे इसको, एफ cosθ और डी, डी की मैग्नीट्यूड हम लोग लेंगे, तो डी की मैग्नीट्यूड मान लीजिए डी लिख देता हूं, तो यहाँ पे हो जाएगा एफ डी cosθ. तो इसका मतलब है वर्क इक्वल टू हो जाएगा F D cos theta, right. तो ये फॉर्मूला हमें मिल गया वर्क की। अब देखिए, अब इसके जगह फोर्स के जगह में यदि कोई ए vector रहता और डिस्प्लेसमेंट के जगह में यदि वी vector रहता, तो यदि आप dot product करते तो आपको क्या मिलता, तो ये मिलता A B magnitude of A magnitude of B cos theta मिलता, राइट। इसे आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं ए बी cosθ, ठीक है। vector आप वहाँ ऊपर से हटा देते हो तो वो मैग्नीट्यूड ही शो करता है, राइट। तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, आप इसको दोनों तरह से लिख सकते हो। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि cosθ वाला कंसेप्ट कैसे आया। चलिए और एक एग्जांपल देते हैं कैसे आ रहा है। आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए, dot product करना, गुना भागा करना कोई बड़ी बात नहीं है, बच्चे भी कर देते हैं, राइट। आप कंसेप्ट को समझिए, क्योंकि एमसीक्यू आपसे यदि पूछा जाएगा क्वेश्चन तो आप नहीं बना पाओगे, राइट। तो कंसेप्ट को समझना बहुत ही जरूरी है, रटिए मत कि ये भी cosθ होता है, क्यों होता है समझिए। और एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ। मान लीजिए एक vector इस तरह से है, एक vector इस तरह से है, राइट। इसको हमने ए मान लिया और इसको हमने बी मान लिया, दोनों के बीच का जो एंगल है थीटा है। हम लोग एंगल हमेशा एंटी क्लॉकवाइज लेते हैं, ये थीटा है, राइट। तो ए है, ये बी है। अब मैं कहूँगा कि आप ए डॉट बी करो ठीक है, ए डॉट बी करो। अब तो आपके पास फॉर्मूला है ए बी cosθ, ठीक है, लेकिन मैं प्रूफ करूंगा फिर से कि ये कैसे आ रहा है। आपको जब एग्जाम में पूछा जाए तो आप directly A dot B cosθ करेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंपोनेंट ब्रेक करके दिखाता हूँ। ए vector है और ये बी vector है। मान लीजिए इसको थोड़ा सा मैं बड़ा बना, बना लेता हूँ, अलग अलग मैग्नीट्यूड की मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, राइट। ए की मैग्नीट्यूड अलग है, बी की मैग्नीट्यूड अलग है, मान लीजिए सेम भी हो सकता है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, इसकी कंपोनेंट ब्रेक करेंगे ए की। तो हम लोग जानते हैं क्या कि इसके 90 डिग्री में हम लोग हमेशा लेते हैं, एक कंपोनेंट इधर से निकलेगा, एक कंपोनेंट इधर से निकलेगा। इसका मतलब ये हो जाएगा मान लीजिए थीटा, तो ये हो जाएगा ए cosθ और ये हो जाएगा ए साइन थीटा, राइट। दोनों के बीच का एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा। अब मैं कर रहा हूँ ए डॉट बी, तो आप क्या करोगे, मैंने कहा था कि आपको क्या लेना है, सेम डायरेक्शन वाला लेना है, ठीक है। तो बी इधर है और ए का कंपोनेंट इस डायरेक्शन में क्या होगा, तो ए cosθ हो रहा है, राइट। तो आप क्या लिखोगे, ए cosθ, और बी की मैग्नीट्यूड आप लिखोगे बी, तो ये हो जाएगा ए बी cosθ। चलिए ये भी समझ में आ गया आपको। अब क्वेश्चन राइज होता है ए बी cosθ, ठीक है, इसको आप मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिख सकते हो। देखिए यहां से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कम्यूटेटिव लॉ को क्या यह फॉलो करता है? इसका मतलब है कि ए डॉट बी क्या बी डॉट ए के बराबर होगा? ये क्वेश्चन राइज होता है यहाँ पे। देखिए आप बिल्कुल समझ पाएंगे। मान लीजिए मैंने कंपोनेंट इसका इसमें ब्रेक किया था, राइट। अब मैं क्या करूंगा, मान लीजिए इसको ए ले लेता हूं, इसको बी ले लेता हूं, राइट। इस तरह से आप समझो। अब क्या कर रहा हूं, इसका कंपोनेंट इसमें जो है मान लीजिए ब्रेक कर रहा हूं इस तरह से। ये थीटा है तो ये बी है तो ये बी cosθ हो जाएगा और ये बी साइन थीटा हो जाएगा, राइट। अब आप क्या करोगे, तो आपको करना क्या है, तो ए बी डॉट ए करना है, ठीक है। तो बी डॉट ए जब करोगे आप तो क्या हो जाएगा बताइए, तो ये हो जाएगा बी cosθ into ए, तो finally A B cosθ ही आएगा, ए बी cosθ, क्योंकि ये तो मैग्नीट्यूड है, ठीक है, बी cosθ into ए, तो ये हो जाएगा B, A B cosθ। तो दोनों ही कंडीशन में ए बी cosθ ही आ रही है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि B dot A equal to होता है ए डॉट बी। इसको और भी डेप्थ में समझा सकता हूँ लेकिन टाइम कम है, ज़्यादा पक जाओगे, है ना। तो चलिए इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो। अब आप सोच रहे हो कि कितना मैं महाभारत बता रहा हूँ सर, कुछ करा दीजिए एमसीक्यूज वगैरह, कुछ क्वेश्चन हो जाए, है ना। देखिए पहला क्वेश्चन है कि ए डॉट बी, ठीक है, equal to B dot A, क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? क्या होगा? तो बिल्कुल ट्रू होगा, राइट। ये तो एक हो गया। और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? देखिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एक vector ए दे दिया आपके पास, मान लीजिए three I cap plus four J cap plus K cap, और दूसरा vector दे दिया मान लीजिए I cap minus two J cap plus K cap, ठीक है। अब आपको क्या करना है, तो आपको करना है ए डॉट बी। यहाँ से एक कंसेप्ट मैं देना चाहूँगा साथ में, देखिए I डॉट आई करेंगे यहाँ पे तो क्या होगा, आई एक यूनिट vector है, ये भी यूनिट vector, तो क्या हो जाएगा आई का मॉड्यूलस आई का मॉड्यूलस इंटू cosθ. तो देखिए आई और आई के बीच में एंगल कितना होगा, सेम vector है ना, तो दोनों के बीच में एंगल क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। तो ये हो जाएगा कॉस, सॉरी, तो ये हो जाएगा कॉस 90 नहीं होगा, कॉस जीरो हो जाएगा। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, हो जाता है कभी कभी। आई की मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगी, तो आई एक यूनिट vector है, तो यूनिट vector की मैग्नीट्यूड कितनी होती है, वन होती है, राइट। तो one is to one and cos zero equal to one, मतलब वन हो जाएगा ये। इसका मतलब I डॉट आई करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसी तरह से आप जे डॉट जे करेंगे, मतलब एक ही vector से यदि आप dot product कर रहे हैं, ध्यान रखेंगे क्रॉस नहीं, क्रॉस में फिर जीरो हो जाएगा, मैं बताऊंगा नेक्स्ट क्लास में। देखिए k into k equal to हो जाएगा वन, राइट। साथ ही साथ यहाँ पे आप इसको भी नोट करेंगे, यदि अलग अलग vector को आप इंटू कर रहे हैं, जैसे I डॉट जे यदि करूँ मैं तो आ जाएगा जीरो। क्यों आएगा, क्योंकि कॉस हो जाएगा 90। आई और जे के बीच में जो है दो vector, तीन vector है आई जे के, तीनों आपस में ऑर्थोगोनल होता है, 90 डिग्री होता है, तो कॉस 90 पुट करोगे तो जीरो हो जाएगा, राइट। तो I डॉट जे करोगे तो हो जाएगा जीरो, I डॉट के करोगे तो हो जाएगा जीरो, जे डॉट के करोगे तो हो जाएगा जीरो। इस तरह से अलग अलग vector को यदि आप इंटू करते हो तो इस तरह से ये आएंगी। अब हमने करना क्या है, यहाँ पे ए डॉट बी करना है। कैसे करेंगे, देखिए दो मेथड मैं यहाँ पे बताऊंगा, एक तो कन्वेंशनल मेथड है, एक शॉर्टकट है। तो सबसे पहले शॉर्टकट बताता हूँ कि शॉर्टकट में हमें करना क्या है। ध्यान रखेंगे ये आप यूज़ करोगे सिर्फ dot product में, ध्यान रखेंगे क्रॉस में नहीं, right. Three I plus four J plus K, I minus two J plus K. Dot product करना है, क्या करोगे, सिंपल करना है, आई से आई को मल्टीप्लाई कीजिए, जे को जे से करिए, के को के से करिए, तो क्या हो जाएगा थ्री इंटू, देखिए थ्री इंटू आई का जो कॉफिशिएंट है उससे इंटू करना है तो वन है, तो three into one three plus लिखेंगे फोर इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस एट, प्लस लिखेंगे वन इंटू वन वन, तो ये हो जाएगा three minus eight plus one कितना हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा minus five plus one means हो जाएगा ये माइनस फोर।
ठीक है, इस तरह से आप <coughs> निकाल सकते हो। चलिए अब इसको हम लोग समझ लेते हैं कि ये जो है ए डॉट बी हम लोग निकाल रहे हैं, ये कन्वेंशनल मेथड से थोड़ा सा लंबा मेथड से कैसे बनेगा। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं इसको इरेज कर देता हूँ, राइट। देखिए कैसे बनेगा ये। आपके पास क्या है, ए है, आपके पास है बी, राइट। तो आप इंटू करोगे तो ये हो जाएगा three I plus four J plus K cap, इस तरह से। इसको डॉट करोगे तो हो जाएगा I minus two J plus K cap, इस तरह से इंटू के फॉर्म में हमने लिख दिया। अब क्या करूं, अब थ्री आई को किससे इंटू करना है, आई से इंटू करना है। थ्री आई को इंटू करना है आई से, ठीक है, माइनस टू जे से प्लस के कैप से, प्लस लिखेंगे फोर जे को किससे इंटू करना है, तो करना है आई कैप से, माइनस टू जे से करना है, प्लस के कैप से करना है। इसी तरह से के कैप को किससे करना है, तो I minus two J plus K cap, ठीक है। देखिए अब थ्री आई को आई से करूं तो कितना हो जाएगा, मैंने कहा था आई इंटू आई कितना होता है, वन होता है। अभी मैंने बताया था सेम यूनिट vector में सेम vector में इंटू करूं तो वन आता है dot product में, तो वन हो गया, three into one, three I into one. इसको इससे करूं तो क्या आ जाएगा, जीरो आएगा, थ्री इंटू टू सिक्स आएगा, माइनस सिक्स, लेकिन आई इंटू जे करूंगा जब तो अलग अलग vector से इंटू करने से जीरो आता है, तो जीरो। आई इंटू के करो तो भी जीरो, मतलब जीरो हो गया ये। Plus four J into I करेंगे तो कितना हो जाएगा, zero, plus four J into minus two J कितना हो जाएगा बताइए, minus J four into two minus eight हो गया, and J into J zero होगा, sorry J into J one होगा, ठीक है। इस तरह से आप फोर जे इंटू के करोगे तो अलग अलग vector में आप जे इंटू के करोगे तो हो जाएगा जीरो, ठीक है। इस तरह से आप प्लस करोगे तो इसके बाद हो जाएगा के, बाकी जीरो हो जाएगा तो के को सीधे आप के से करिए तो हो जाएगा वन, तो ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा माइनस एट, ये हो जाएगा प्लस वन, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव प्लस वन, मतलब हो जाएगा माइनस फोर। दोनों का आंसर देखिए सेम है। तो आप एग्जाम में डायरेक्टली ऐसे इसका यूज़ कर लोगे, ठीक है, एमसीक्यू टाइप रहेगा, देख के ये आंसर हो जाएगा, आपको कुछ लिखना ही नहीं है। <clears throat> थ्री इंटू थ्री करना है, वन हो जाएगा, three plus four minus two minus eight लिख देना है, और वन इंटू वन वन लिख देना है, बस कर दीजिए, हो जाएगा काम खत्म, ठीक है। चलिए और भी कुछ अच्छे न्यूमेरिकल्स करते हैं, अभी तो शुरुआत हुई है, आगे तो बरसात बाकी है। इसकी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जितने भी टाइप के पूछे जाएंगे मैं यहाँ पे पूरी बताने की कोशिश करूंगा। एफ वन इक्वल टू मान लीजिए टेन न्यूटन दिया हुआ है, and D equal to displacement vector दिया हुआ है टेन मीटर। अब आपको क्या निकालना है, तो एफ डॉट डी निकालना है। कैसे निकालोगे, तो ये हो जाएगा F D cos theta, right.
F D cos theta. मान लीजिए थीटा दिया हुआ है 60 डिग्री, तो एफ डी, एफ की वैल्यू है 10, डी की वैल्यू है 10, राइट, और cosθ मतलब कॉस 60 डिग्री, तो ये हो जाएगी 10 इंटू टेन, कॉस सिक्सटी का मतलब हो गया हाफ, फाइव हो गया मतलब टेन इंटू फाइव हो जाएगा फिफ्टी जूल। तो ये तो हो गई इस तरह के क्वेश्चन, सिंपल था, बच्चे वाली बात थी। चलिए और किस टाइप के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मान लीजिए एक vector दे दिया A I plus two J plus K, और दूसरी vector दे दी गई है मान लीजिए two I minus J plus K. अब इसमें आपको निकालने के लिए कहा जाएगा कि find the theta means angle, angle भी लिखा जा सकता है, एंगल ही लिख देता हूँ, find the angle between A and B, right. इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। कैसे करेंगे हम लोग, तो हमें पता क्या है A dot B equal to क्या होता है, तो ए बी, ए बी लिख देता हूँ, ए बी cosθ मतलब magnitude of A magnitude of B into cos theta, right. चलिए इसको इस तरह से लिख देता हूँ। तो यहाँ से आप थीटा निकालेंगे cosθ, तो क्या हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा ए डॉट बी, ये इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा नीचे चला जाएगा, तो ए डॉट बी मैग्नीट्यूड में। इसका मतलब है vector ए डॉट बी करोगे पहले, ठीक है, उसके बाद ए का मैग्नीट्यूड पुट करोगे, बी का मैग्नीट्यूड पुट करोगे, बस बन जाएगा आंसर। बहुत ही सिंपल सा है। चलिए ए का मैग्नीट्यूड हम लोग यदि निकालें हम लोग तो क्या हो जाएगा, ए है ये, तो अंडर रूट करेंगे, मैग्नीट्यूड हमें निकालना आता है, MODULUS OF VECTOR मैंने बताया था, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखिए, आई का जो कोफिशिएंट है उसको लेते हैं तो वन का स्क्वायर, जे की कोफिशिएंट है उसको लेते हैं टू का स्क्वायर, के की कोफिशिएंट है उसको लेते हैं वन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगी under root one plus four plus one, तो ये हो जाएगी under root four plus one five plus one six. Vector B की मैग्नीट्यूड निकालें तो कितना होगा, अंडर रूट टू की स्क्वायर फोर माइनस वन की स्क्वायर वन, वन की स्क्वायर वन, तो ये हो जाएगी four plus five one six, under root six. तो ए बी निकल गया, ए की मैग्नीट्यूड बी। अब हम लोग ए डॉट बी करेंगे, ठीक है, तो ए डॉट बी आप यहीं पे निकाल सकते हो, cos theta equal to A dot B करना है, तो आप, आपके पास ए है ये, बी है ये, dot product मैंने करने सिखाया है आपको। आई का जो कोफिशिएंट है उसको इंटू कर देना है, जे का कोफिशिएंट से इंटू करना है, के के कोफिशिएंट से सिर्फ इंटू कर देना। मैं डायरेक्टली बना देता हूँ, two into one two, minus one into plus two, तो ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है, और ये हो जाएगा plus one into one plus one, और ए डॉट बी पुट करूँगा तो हो जाएगा root six into root six, right. तो ये क्या हो जाएगी बताइए, तो ये हो जाएगा टू माइनस टू जीरो, तो वह हो जाएगा वन, ठीक है, ये कट के खत्म हो गया वन बाई सिक्स, तो ये हो जाएगी cos theta equal to one by six. इसको आप लिख सकते हो theta equal to cos inverse ये कॉस इधर जाएगा तो कॉस इनवर्स में कन्वर्ट होगा, तो ये हो जाएगा cos inverse one by six. अब साइंटिफिक कैलकुलेटर का यूज़ करके आप इसको बना सकते हो कि इसकी वैल्यू कितना आएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ, ठीक है। चलिए, तो एक इसको आप स्क्रीनशॉट ले लें। टाइप के क्वेश्चन भी दिए जा सकते हैं, ठीक है। एक पॉइंट दे दिया जाएगा, मान लीजिए ये दिया जाएगा वन टू माइनस वन और बी पॉइंट दे दिया है टू माइनस वन वन, इस तरह से जो जो है पॉइंट दे दिया गया है, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, तो vector ए डॉट बी, ठीक है, मतलब पोजीशन vector आपको इसका निकालना पड़ेगा और इसका पोजीशन vector निकालना पड़ेगा, दोनों को डॉट करना है, ठीक है। चलिए कैसे करेंगे, थोड़ा सा कंसेप्ट दे दूं। प्रीवियस कंसेप्ट आपको पता है कि एक्स वाई जेड इस तरह से हम लोग लिखते थे और इसकी कोऑर्डिनेट यदि हम मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँ तो वन टू और माइनस वन, मान लीजिए एक पॉइंट है और एक पॉइंट यहाँ पे है, मान लीजिए टू माइनस वन और वन, ठीक है। हमने करना क्या था, ये जीरो जीरो है तो हम लोग पोजीशन vector निकालते थे, यहाँ से इसकी जो है पोजीशन निकालते थे, इसकी पोजीशन निकालते थे और इसका डिस्प्लेसमेंट vector यहाँ से निकलता है, ठीक है। तो इसकी पोजीशन vector सिंपल सी है, हमने करना कुछ नहीं है, ठीक है। मैं सिर्फ कंसेप्ट बता रहा था। ए vector इक्वल टू हो जाएगा आई, ठीक है, वन दिया है तो आई हो जाएगा, टू दिया है प्लस टू जे हो जाएगा, के दिया है तो माइनस के कैप हो जाएगा। vector बी में क्या हो जाएगा, तो vector बी में हो जाएगा two I minus J plus K. कितना सिंपल है। अब ए डॉट बी करोगे तो क्या हो जाएगा, टू इंटू वन टू, है ना, कोएफिशिएंट को इंटू करना है, minus plus two into minus two हो गया, अब वन माइनस वन मतलब one into one minus one, तो ये हो जाएगा कैंसिल आउट, तो ये हो जाएगा माइनस वन, मतलब A dot B equal to हो जाएगा माइनस वन। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, इसको नोट कर लीजिए। न्यूमेरिकल प्रैक्टिस तो और भी हो सकते हैं इसमें, आ, मैं उसकी पीडीएफ फाइल मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप उसको बनाओ। यदि आपको प्रॉब्लम होती है तो आप इंस्टाग्राम में मुझे मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम की लिंक दी गई है और ये मेरी आईडी है V K S H P T H K, वहाँ से भी आप सर्च करके जा सकते हो। खैर चलिए अब कुछ केसेस समझ लेते हैं। केसेस वन, देखिए हमें पता है कि vector ए डॉट बी क्या होता है, तो यह होता है ए बी cosθ. अब यदि मैं बात करूं केस वन की, if angle if angle between two vectors, two vectors क्या है, तो ए एंड बी है, मैं यहाँ पे टू vectors लिख रहा हूँ, angle between two vectors, if angle between two vectors is 90 degree, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, देखिए उस कंडीशन में dot product क्या होगा, तो ए डॉट बी करेंगे तो ये हो जाएगा A modulus B cos 90, theta का जगह 90 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस 90 0, तो A dot B, A dot B cos 90 0, तो ये हो जाएगा 0, इसका मतलब हो जाएगा A dot B equal to 0। तो ये तो एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है कि एंगल यदि 90 डिग्री हो तो dot product क्या होगा, तो होगा 0। चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं, सेम क्वेश्चन लिखेंगे, if angle between two vectors is 0 degree, उस कंडीशन में क्या होगा, तो उस कंडीशन में हो जाएगा A dot B equal to vector A का मॉड्यूलस बी का मॉड्यूलस कॉस 0 डिग्री। तो कॉस 0 की वैल्यू होती है 1, तो modulus of A modulus of B cos 0 1, तो इसको रहने देते हैं, तो ये हो जाएगा A dot B equal to ये हो गया। आई होप समझ गए होंगे आप, ठीक है। इस तरह से हम लोग जा सकते हैं। थीटा इक्वल टू 180 डिग्री, 180 की डिग्री का मतलब क्या है, एक vector इधर से है, एक vector इधर से है, राइट, दोनों के बीच में तब 180 डिग्री बनेगा, एक vector ये है। डायग्राम भी क्वेश्चन में दे सकता है, थीटा वगैरह थीटा इक्वल टू 180 ना दे के डायग्राम बना दे, ठीक है, इस तरह से, तो समझेंगे इस चीज़ को। 180 बना है तो इस कंडीशन में क्या होगा, तो ये डॉट बी हो जाएगा modulus of A modulus of B cos 180 degree. आप पूछोगे सर कॉस 180 डिग्री का तो नहीं पता है कैसे बनेगा, मैंने एक वीडियोस उस पर भी बनाया हुआ है, आप देख सकते हो इन डिटेल, मैं यहाँ पे शॉर्ट में बताता हूँ, ठीक है। देखिए करना कुछ नहीं है, करना क्या है आपको, आपको आपके पास क्वाड्रेंट है इस तरह से, ठीक है, चार क्वाड्रेंट है, तो यहाँ पे ऑल पॉजिटिव होता है, यहाँ पे साइन पॉजिटिव होता है, मतलब साइन और उल्टा कॉसेक, और यहाँ पे टेन पॉजिटिव होता है और टेन का उल्टा कॉट भी पॉजिटिव होगा यहाँ, और यहाँ पे हो जाएगा कॉस और सेक, कॉस और सेक, टेन और कॉट, साइन और कॉसेक, और ये हो जाएगा ऑल पॉजिटिव इस तरह से। तो ये तो हो गई क्वाड्रेंट की बात, ठीक है, पॉजिटिव। तो यहाँ पे 0 डिग्री बनेगा, आप बढ़ोगे तो यहाँ 90 डिग्री आएगा, फिर आएगा 180 डिग्री, 180 प्लस 90 करोगे तो 270 डिग्री, और फाइनली आएगा 360 डिग्री, ठीक है। अब करना क्या है, कॉस 180 की वैल्यू कैसे निकालेंगे। देखिए किसी की भी जब आप वैल्यू निकालते हैं, जैसे कॉस 180 की वैल्यू निकालना चाहेंगे, रटिए मत कि कॉस 180 डिग्री इक्वल टू क्या होता है ना, बिल्कुल नहीं, रटने की जरूरत ही नहीं है, मेनी क्लासेस में रटने की कोई जरूरत नहीं है। देखिए <clears throat> फॉर्मूला थोड़ा बहुत रट लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> कॉस इक्वल टू 180 डिग्री है तो क्या होगा, देखिए तो ये हो जाएगा 90 इंटू 90 के टर्म में आप हमेशा इंटू करने की कोशिश करेंगे, 180 है, 90 इंटू करिए तो 90 इंटू कितना करेंगे कि 180 आएगा, 2 करेंगे तो 90 इंटू 2 180 आया, बचा कितना Zero, ninety into two one eighty हो गया। मान लीजिए ये रहता है टू फोर्टी डिग्री, तो क्या करते हैं हम लोग, मान लीजिए कॉस टू फोर्टी डिग्री रहता है तो ये हो जाता है cos ninety into two one eighty plus sixty हो जाता है। लेकिन यहाँ पे तो कुछ ऐसा नहीं है, जीरो ही बच रहा है तो जीरो। अब जब इवन होगा तो क्या होगा, चेंज नहीं होगा, और जब ऑड होगा तो चेंज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इवन आया है, ऑड का मतलब जैसे मान लीजिए नाइन्टी इंटू वन आता है तो उस कंडीशन में ये कॉस चेंज होकर साइन हो जाता है, लेकिन अभी चेंज नहीं होगा तो ये हो जाएगा कॉस जीरो डिग्री। ये वाला जो एंगल प्लस करने के बाद बचता है उसको हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, तो कॉस जीरो हो गया। अब समझिए इसको कि जीरो डिग्री जो कॉस 180 डिग्री, हमेशा क्वेश्चन में देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या था, तो क्वेश्चन में 180 है, 180 कहाँ पे बनेगा, किस क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में बनेगा, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, लेकिन यहाँ पे कॉस दिया है, इसका मतलब ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो कॉस जीरो का वैल्यू होता है वन, तो माइनस कॉस जीरो का वैल्यू होगा माइनस वन, राइट। तो ये हो गई A dot B modulus of A modulus of B, ये हो जाएगी माइनस वन। तो इसका मतलब है ए डॉट बी हो जाएगा A minus A dot B. तो इस तरह से आप कोई भी एंगल का निकाल सकते हो, रटिए मत। Theta equal to zero degree, ninety degree, two seventy degree, जितना डिग्री करना है करिए, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो आप समझ गए होंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और भी अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स के साथ, साथ ही vector product में बताने वाला हूँ, आई आइकन में लिंक दे दी जाएगी, आप देख सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखें, और यदि पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.